गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का जो मेरा टॉपिक है ये लास्ट टॉपिक के कंटिन्यूएशन में जो टॉपिक रह गया था और वो है रोल अर्थात भूमिका। देखिए, पिछली क्लास में हम लोग बात कर रहे थे स्टेटस और रोल की। और आपको मैंने बताया था कि स्टेटस और रोल को अलग करके नहीं देखा जा सकता। ठीक है ना? और रोल क्या है बेसिकली? रोल जो है वो स्टेटस का ही डायनेमिक पार्ट है, ठीक है? अर्थात परिस्थिति का ही जो गत्यात्मक पहलू है, इसे आप भूमिका कहते हैं। ऐसा क्यों है? देखें, ऐसा इसलिए है क्योंकि परिस्थिति का तात्पर्य क्या बताया था मैंने? परिस्थिति का तात्पर्य मैंने बताया था आपको कि हर व्यक्ति का समाज में कुछ पद होता है, क्योंकि वो समाज का सदस्य है, ठीक है? और इन पदों को ही हम क्या बोलते हैं? परिस्थिति बोलते हैं, ठीक? लेकिन सिर्फ परिस्थिति होने से ही बात नहीं बन जाएगी। यदि कोई परिस्थिति है, कोई स्टेटस है, तो उस स्टेटस के अकॉर्डिंग व्यवहार करना पड़ेगा, उस परिस्थिति के अनुरूप व्यवहार करना पड़ेगा। तो जो भी परिस्थिति के अनुरूप व्यवहार किया जाता है उसे ही हम सामान्य शब्दों में भूमिका कहते हैं। जैसे पिता, फादर, फादर क्या है? एक स्टेटस है, लेकिन जिस व्यक्ति से ये स्टेटस संबद्ध है, जुड़ा हुआ है, वो व्यक्ति पिता की परिस्थिति से जो भी अपेक्षित व्यवहार है वैसा व्यवहार यदि करता है तो आप उसे कहेंगे कि हाँ, पिता की भूमिका जो है वो अदा होती हुई दिखाई दे रही है। पिता का जो स्टेटस है उसका डायनेमिक पार्ट एक रोल के फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है? ये तो अब इसी क्रम में मैं बात करूंगा आगे, जिस तरीके से स्टेटस से जुड़े हुए बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, जैसा कि लास्ट क्लास में मैंने बताया था आपको, उसी तरीके से रोल से जुड़े हुए अर्थात भूमिका से जुड़े हुए बहुत सारी अवधारणाएं हैं जिन्हें आपको क्लियर कट समझना बहुत ज़रूरी है, ताकि कोई ओवरलैपिंग ना हो। क्योंकि मैंने बताया था आपको पहले ही कि इंट्रोडक्टरी क्लास में ही कि sociology is all about concept, समाजशास्त्र पूरी तरीके से अवधारणाओं पर आधारित है। तो आपको किसी भी लेवल पे जो अवधारणाएं हैं उनमें मिस्टेक नहीं करना है समझने में आपको, ठीक है? तो देखते हैं, जो सबसे पहली अवधारणा है भूमिका से जुड़ी हुई, ये है बहुल भूमिकाएं, that is multiple role.
मल्टीपल रोल क्या होता है? आपको मैंने बताया था कि एक स्टेटस सेट होता है, ठीक है, परिस्थिति संकुल होता है। परिस्थिति संकुल में क्या बताया था मैंने आपको? परिस्थिति संकुल में मैंने बताया था आपको कि एक व्यक्ति की कोई कभी सिर्फ सिर्फ एक ही परिस्थिति नहीं होती, कोई उसका एक सिंगल स्टेटस नहीं होता, बल्कि उसके मोर देन टू स्टेटस होते हैं, ठीक है। जैसे एक एक व्यक्ति एक प्रोफेसर भी है, ठीक ना, एक सोशल वर्कर भी हो सकता है, और यदि आप देखें उसके फैमिलियल रिलेशनशिप हो सकते हैं, बहुत सारे उसके स्टेटस हो सकते हैं, एक फादर हो सकता है, एक ब्रदर हो सकता है, ठीक है। तो इन सबको आप यदि मिला देंगे उसे आप कहेंगे स्टेटस सेट, ठीक है, परिस्थिति संकुल। और इसी परिस्थिति संकुल का जो डायनेमिक पार्ट है, अर्थात जो परिस्थिति संकुल से अपेक्षित जो भी व्यवहार है, उसे आप क्या कहेंगे? उसे आप कहेंगे बहुल भूमिकाएं। बहुल मतलब ही हो गया मोर देन वन। और चूंकि स्टेटस सेट क्या है, मोर देन वन, इसीलिए बहुल भूमिकाएं वर्ड यूज किया गया है, जो कि आपको गतिशील रूप में दिखाई देती है, चूंकि भूमिका की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है ना। तो निष्कर्ष क्या निकला, बहुल भूमिकाएं क्या हैं? परिस्थिति संकुल स्टेटस सेट, इसका डायनेमिक पार्ट जो है, इसका जो गत्यात्मक पहलू है, इसे ही आप बहुल भूमिकाएं कहते हैं, ठीक है। अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं, यह है रोल सेट, भूमिका संकुल। इसकी अवधारणा सबसे पहले रॉबर्ट किंग मर्टन ने दी थी, ठीक है। स्टेटस सेट की सेट की भी अवधारणा उन्होंने दी थी और रोल सेट की भी अवधारणा उन्होंने ही दी थी। अब देखिए इसमें क्या होता है, रोल सेट में किसी भी व्यक्ति की सिर्फ एक परिस्थिति होती है, लेकिन उस एक परिस्थिति होने के बावजूद उससे कुछ अलग अलग परिस्थिति के जो व्यक्ति होते हैं उससे अलग अलग तरह के व्यवहार अपेक्षित हैं, ठीक है ना। जैसे आप देखें डॉक्टर को देख लें, एक डॉक्टर तो एक सिंगल परिस्थिति है, सिर्फ एक परिस्थिति है, लेकिन उस एक परिस्थिति होने के बावजूद उसके डॉक्टर होने की वजह से उससे अन्य लोग जो जुड़े हैं, फॉर एग्जाम्पल एमआर, ठीक है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, ठीक ना, या मरीजों के परिजन जो अटेंडेंट हैं, ठीक है, जो हॉस्पिटल का स्टाफ है, नर्सेज हैं, उनसे एक निश्चित तरह के व्यवहार की अपेक्षा है। तो क्योंकि डॉक्टर को अटेंडेंट से भी डील करना होता है, ठीक है, इसी तरीके से जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो अधिकारी होते हैं, उनसे भी आप उनको क्या करना होता है, संपर्क करना होता है, एमआर से भी संपर्क करना होता है, तो उससे एक निश्चित प्रकार का व्यवहार अपेक्षित है, लेकिन परिस्थिति सिर्फ एक होगी। क्लियर हो गया? सेकंड एग्जांपल लेते हैं, एक रिसर्चर को आप लें, एक आप शोधकर्ता को लें, ठीक है, तो एक शोधकर्ता कि उसकी अपनी एक क्या हो गई, उसका एक स्टेटस हो गया रिसर्चर का, लेकिन इस सिंगल स्टेटस होने के बावजूद उससे रिलेटेड कुछ और अन्य परिस्थितियाँ हैं जिसके साथ उसे भूमिका अपनी अदा करनी होती है। फॉर एग्जाम्पल लाइब्रेरी का स्टाफ, ठीक है, एक रिसर्चर जो है उसको लाइब्रेरी के स्टाफ के साथ भी व्यवहार करना है, क्योंकि लाइब्रेरी एक एसेंशियल पार्ट है किसका, लाइब्रेरी एक एसेंशियल पार्ट है रिसर्च प्रोसेस का। इसी तरीके से जब वो डेटा कलेक्शन के लिए फील्ड में जाएगा तो जो भी उसका टारगेट ग्रुप है, ठीक है, उसके साथ उसकी भूमिका निश्चित रूप से बनती है। इसी तरीके से यदि कोई एक्शन रिसर्च टाइप का काम हो रहा है तो जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उसके साथ इंटरेक्शन होना है, उसके साथ भूमिकाएँ हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। रोल सेट में क्या हुआ, स्टेटस केवल सिंगल होगा, परिस्थिति एक होगी, लेकिन उस एक परिस्थिति से ही अलग अलग लोग अलग अलग परिस्थिति के जुड़े हुए हैं, उस तरह का व्यवहार अपेक्षित है। ये हुआ आपका रोल सेट। अगला है रोल कंफ्लिक्ट, भूमिका संघर्ष। भूमिका संघर्ष में क्या होता है, कई बार क्या होता है कि किसी व्यक्ति की परिस्थिति से संबंधित दो भूमिकाएँ जो हैं वो क्या होती हैं, परस्पर विरोधी होती हैं। यदि आप एक का एक को अच्छी तरह से निभाने का प्रयास करते हैं तो दूसरा छूटने लगता है। तो इस तरीके से क्या होता है, ये भूमिकाएँ परस्पर विरोधी बन जाती हैं, ठीक है ना। जैसे आप अक्सर देखें कि जो वर्किंग लेडीज हैं जी, ठीक है, जो कामकाजी महिलाएँ हैं और जो उनका जो डोमेस्टिक लाइफ है, उनकी जो फैमिलियल लाइफ है, उनका जो पारिवारिक जीवन है, इसमें अक्सर तनाव देखने को मिलता है आपको। इसका बेसिक रीजन क्या है? इसका बेसिक रीजन ये है कि एक महिला होने के नाते और साथ ही साथ महिला होना अपने आप में देखें, महिला होने की वजह से परिवार के साथ बहुत सारे एक अलग प्रकार के दायित्व जुड़े हुए हैं, ठीक है। क्योंकि एक ट्रेडिशनल सोसाइटी में तो ये माना जाता है कि महिला क्या है, केयरिंग है, सबका ध्यान रखना है, ठीक ना। इसके अलावा घरेलू कामकाज भी उसको देखना होता है, ऑफिस के काम भी देखने हैं। तो यदि एक रोल को बहुत अच्छी तरह से निभाने का वो प्रयास करे तो कहीं ना कहीं जो उसकी दूसरी भूमिका है वो छूटती जाती है और इस तरीके से उसमें क्या दिखाई देता है आपको, संघर्ष दिखाई देता है, ठीक ना। सेकंड आप एग्जाम्पल ले सकते हैं कि एक जज हैं, ठीक है, तो वो जज भी हैं साथ साथ में और क्या है, वो एक पिता भी हैं, ठीक ना। तो अब जज और पिता दोनों हैं वो, अब यदि ऐसी स्थिति आ जाती है कि कटघरे में उनका बेटा ही खड़ा हो, तो अब ऐसे कंडीशन में उनको किस व्यवहार को, किस रोल को बेहतर ढंग से परफॉर्म करना चाहिए, यहाँ पे एक संघर्ष की आपको स्थिति दिखाई देगी। ठीक है, यदि वो बेहतर ढंग से जो जज की भूमिका को निभाने का प्रयास करते हैं तो क्या होता है, तो उनका जो जो पिता की भूमिका है उनकी, वो पीछे छूट जाती है। और यदि पिता की भूमिका को ज़्यादा तवज्जो देते हैं वो, तो उसका, उनका जो एक जज होने के नाते जो अपेक्षित व्यवहार है वो छूटने लगता है। क्लियर? दो प्रकार के इसमें क्या होते हैं, विरोधी भूमिकाएं आपको दिखाई देती हैं। अगला है रोल स्ट्रेन, भूमिका तनाव। भूमिका तनाव में क्या होता है कि कई बार व्यक्ति के व्यक्ति की जो क्षमताएं होती हैं, जो उसकी कैपेबिलिटीज होती हैं, उससे अधिक उम्मीद होती है। उम्मीद का दायरा क्या होता है, उससे कहीं ज्यादा होता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ऐसी स्थिति में जिस व्यक्ति के बारे में बात की जा रही है वो व्यक्ति, उसके क्या होता है, रोल में एक तनाव दिखाई देने लगता है आपको। इसे आप कहते हैं रोल स्ट्रेन या भूमिका तनाव। ठीक है, अगला कॉन्सेप्ट है रोल टेकिंग, भूमिका ग्रहण। भूमिका ग्रहण क्या है? भूमिका ग्रहण का मतलब यह है कि कोई भी व्यक्ति जो है, जैसे ही कोई नई परिस्थिति वो ग्रहण करता है, उस परिस्थिति से संबंधित कुछ भूमिकाएं जो हैं उसको भी उसे ग्रहण करना होता है। क्योंकि मैंने पहले बताया आपको, परिस्थिति और भूमिका दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तो यदि आपको स्टेटस ग्रहण करते हैं तो एट द सेम टाइम आप कुछ ना कुछ उससे जुड़ी हुई अपेक्षाएं अर्थात भूमिका को ग्रहण करते हैं। ठीक है, एक मानसिकता बनाते हैं कि हाँ जी मुझे उसके अनुरूप व्यवहार करना है। ठीक है, जैसे आप ब्यूरोक्रेसी के मेंबर बन जाते हैं, ठीक है, आप नौकरशाही के सदस्य बन जाते हैं, तो आपको क्या मिल जाता है, एक नया स्टेटस मिल जाता है और आपको उसी के अनुरूप व्यवहार करना पड़ता है, आपको अपने आप को ढालना पड़ता है। तो ये चीज़ दिमाग में आती है आपके कि हाँ जी अब मेरी परिस्थिति ऐसी है, मुझे ऐसा करना चाहिए। इसे आप क्या बोलेंगे, इसे आप कहेंगे रोल टेकिंग, भूमिका ग्रहण। ठीक है, इसके बाद अगला जो स्टेज आता है वो एक नए कॉन्सेप्ट के बारे में बताता है, यह है रोल प्लेइंग, भूमिका निर्वहन। जैसे ही आप कोई भूमिका को ग्रहण करते हैं, उसके बाद आप उसे क्या करते हैं, उसे मूर्त रूप देते हैं, उसके अनुरूप व्यवहार करते हैं। तो जो भी व्यक्ति जो भूमि, जो परिस्थिति है उसके अनुरूप भूमिका तो ग्रहण कर लिया, लेकिन उसे निभाना जब प्रारंभ कर देता है और ठीक उसी ढंग से निभाता है जिस ढंग से अपेक्षाएं जुड़ी होती हैं, तो आप इसे क्या कहते हैं, आप इसे कहते हैं भूमिका निर्वहन। ठीक है, जैसे मैंने अभी नौकरशाही का आपको एग्जाम्पल दिया, तो नौकरशाही में यदि कोई जिलाधिकारी हैं और इन्होंने जिलाधिकारी का पद लिया हुआ है, ठीक है, और उसी के अनुरूप जो जन अपेक्षाएँ हैं या जो संवैधानिक मूल्य हैं उसकी प्राप्ति में वो उसी अनुरूप योगदान देते हैं, तो आप इसे कहेंगे हाँ जी ये भूमिका निर्वहन कर रहे हैं बढ़िया ढंग से, रोल प्लेइंग है ये, ठीक है। अगला जो कॉन्सेप्ट है ये है अभिनय की भूमिका, प्लेइंग एट रोल। देखिए अपने बचपन को याद करें आप, आपने कई सारे खेल खेले होंगे छोटे पे, ठीक है। जैसे अक्सर इसमें भी खेलों में क्या होता है, खेलों में जेंडर डिफ्रेंसिएशन देखने को मिलता है। लड़के कौन सा खेल खेलते हैं, चोर पुलिस का खेल खेलेंगे। लड़कियाँ कौन सा खेल खेलेंगी, लड़कियाँ गुड़िया वगैरह खेलेंगी, डॉल से खेलेंगी, ठीक है। उसके अलावा परिवार के कुछ मेंबर बन जाएँगे, पापा मम्मी बन जाएँगे, कोई डॉक्टर पेशेंट बन जाएगा। तो एक्चुअल में वो क्या करते हैं, वो इमेजिन करते हैं कि वो किसी अन्य रोल को प्ले कर रहे हैं जो एक्चुअल में उनका रोल या उनका स्टेटस है नहीं। तो किसी भी ऐसे स्टेटस को ग्रहण करना जो उसका एक्चुअल में नहीं है, उस व्यक्ति से संबंधित नहीं है, लेकिन वो क्या कर रहा है, वैसा करने का एक नाटक कर रहा है, उसे आप क्या कहते हैं, अभिनय की भूमिका कहते हैं, उसके अनुरूप जो व्यवहार किया जाता है, ठीक है। अगला जो <clears throat> कॉन्सेप्ट है ये है रोल डिस्टेंस का, भूमिका दूरी का। देखिए कई बार क्या होता है कि व्यक्ति को जो परिस्थिति मिली होती है, होना तो ये चाहिए उसके अनुरूप उससे व्यवहार करना चाहिए, लेकिन कई बार व्यक्ति उसके अनुरूप व्यवहार नहीं करता। तो जो वास्तव में परिस्थिति से जुड़ी हुआ जो व्यवहार है उसमें और जो व्यवहार एक्चुअल में किया जा रहा है उसमें काफी अंतर आपको दिखाई देता है, काफी दूरी दिखाई देती है आपको। इसे आप कहते हैं भूमिका दूरी, और इस कॉन्सेप्ट को दिया था एर्विंग गॉफमैन ने, ठीक है। जैसे करंट सिनेरियो में आप देख लें, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में आप देख लें, किसी भी राजनेता से ये अपेक्षा की जाती है कि वो राजनेता क्या करेगा, जनहित के मुद्दों को उठाएगा। किसी भी सरकार से अपेक्षा ये की जाती है कि अधिक से अधिक लोगों का वो कल्याण सुनिश्चित करेगा, मैक्सिमम वेलफेयर किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो ऐसे पद पर आसीन है कि उससे अपेक्षा की जा सकती है। लेकिन यदि वो व्यक्ति ऐसा न करके स्वहित में लग जाए तो क्या हो जाएगा, जो एक्सपेक्टेड रोल है, जो एक्चुअल में उसके स्टेटस के अनुरूप है उसमें, और जो उसका एक्चुअल बिहेवियर है, जो उसका एक्चुअल रोल वो प्ले कर रहा है, दोनों में अंतर दिखाई देगा, ठीक है। क्योंकि जनहित छोड़ करके और सेल्फ इंटरेस्ट में यदि काम करना शुरू कर दे तो आप कह सकते हैं ना, एक लाइन में आप सामान्य शब्दों में क्या कहेंगे लेमन लैंग्वेज में कि भाई नेता किस बात के फिर, यदि जनहित का काम आप नहीं करते हैं तो, ठीक है। तो नेता किस बात का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि कोई लीडर है तो उससे अपेक्षित व्यवहार है, जनहित में आप मुद्दों को उठाएँ, और यदि आप सरकार में हैं तो उसके अनुरूप डिसीजन लेंगे, और ऐसा नहीं करते हैं तो क्या दिखाई देता है आपको? एक डिस्टेंस दिखाई देता है, जो एक्सपेक्टेड बिहेवियर है आपका और जो एक्चुअल बिहेवियर है, ठीक है, जो अपेक्षित व्यवहार है और जो आपका वास्तविक व्यवहार है, दोनों में एक अंतर दिखाई देता है। और इसी अंतर को आप क्या बोलते हैं? रोल डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है ना। और देखिए लास्ट कॉन्सेप्ट मैं बताने जा रहा हूं आपको, ये है भूमिका विकलांगता, रोल हैंडीकैप्ड। रोल हैंडीकैप्ड में क्या होता है, कई बार आपको अचानक ऐसी परिस्थिति प्राप्त हो जाती है जिसके लिए आप क्या है, आप तैयार नहीं है बिल्कुल, ठीक है, और आप समझ नहीं पाते कि आपको किस अनुरूप व्यवहार करना है। आपने, आपको जो नई परिस्थिति प्राप्त हो गई है उसके अनुरूप अपने आप को आप तुरंत ढाल पाने में सक्षम नहीं है, तो आप समझ नहीं पाते कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ऐसी कंडीशन में ही रोल हैंडीकैप्ड जो कॉन्सेप्ट है ये इमर्ज होता है, भूमिका विकलांगता की अवधारणा जन्म लेती है, ठीक है ना। जैसे किसी कार्मिक का, ठीक है, अचानक उस, उसके किसी विशेष कार्य की वजह से उसका अचानक एक बहुत हायर पद पे प्रमोशन कर दिया जाए, तो अब जो हायर पद उसे मिल गया, जो परिस्थिति मिल गई, उसके अनुरूप उसे कैसा व्यवहार करना चाहिए, ये कर पाने में वो व्यक्ति पूरी तरह सक्षम नहीं होता। वो तय नहीं कर पाता कि उसे क्या करना है और क्या नहीं करना है, क्या चीज़ें अपेक्षित हैं और क्या चीज़ें अपेक्षित नहीं है, ठीक है। तो मैंने आपको इतना कुछ बताया अभी, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Thank you.